तारीख थी 16 दिसंबर 1971। आज सेठीक 51 इयर्स पहले प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी अपनेदफ्तर मेंएक टीवी चैनल को इंटरव्यूदेरही थी। उनका फोन बजा और इस तरफ से इंदिरा गांधी ने कहा, यस यस ओके थैंक यू। उन्होंनेइंटरव्यूलेरहेशख्स सेमाफी मांगी और संसद की तरफ बढ़ गए। संसद से ऐलान किया, पूर्वी पाकिस्तान की फौज ने बांग्लादेश के सामने बिना शर्त सरेंडर कर दिया है। अब से ढाका एक आजाद देश की आजाद राजधानी है। इंदिरा गांधी को जिस शख्स ने फोन किया था वो थे इंडियन आर्मी की कमान संभाल रहे जनरल सैम मानेकशॉ। वही मानेकशॉ जिन्होंने इंदिरा गांधी से कहा था, अमेरिका परमाणु हमला कर दे तब मैं कुछ नहीं कर सकता, वरना युद्ध तो हम ही जीतेंगे। इस युद्ध में भारत की मदद से एक नए लोकतंत्र का उदय हुआ और दुनिया के नक्शे पर एक नया देश बना, और वो देश था बांग्लादेश। आज इस घटना को 51 इयर्स हो चुके हैं। हम आपको सुना रहे हैं पाकिस्तान के 90,000 सैनिकों के सरेंडर का एक रोचक किस्सा। एकदम शुरुआत में चलते हैं। साल 1947 में भारत पाकिस्तान बंटवारे के बाद पाकिस्तान दो हिस्से में बटा, पश्चिमी पाकिस्तान और पूर्वी पाकिस्तान। अब स्थिति ये थी कि संसाधन और सरकार के लिहाज से पश्चिमी पाकिस्तान कुछ ज्यादा ही समृद्ध था। दोनों हिस्सों की भाषा भी अलग थी। राजनीतिक नेतृत्व के लिहाज से भी पूर्वी पाकिस्तान कटा-कटा ही महसूस करता था। धीरे-धीरे पूर्वी पाकिस्तान में ये नाराजगी बढ़ती ही रही और फिर एक नेता शेख मुजीबुर रहमान ने आवामी लीग नाम की पार्टी बनाई और पाकिस्तान के अंदर स्वायत्तता की मांग कर दी। 1970 के आम चुनाव में पूर्वी हिस्से में इनकी पार्टी ने भारी जीत दर्ज की। उनके दल के पास संसद में बहुमत था, लेकिन बजाय इसके कि उन्हें प्रधानमंत्री बनाया जाता, पाकिस्तान की मौजूदा सरकार ने उन्हें जेल में डाल दिया। ये घटना और सालों का असंतोष गृह युद्ध का कारण बना। पाकिस्तान के राष्ट्रपति याह्या खान ने वहां जनरल टिक्का सिंह को भेजा, लेकिन उनकी अगुवाई में मामला और बिगड़ गया। मार्च 1971 में भयंकर नरसंहार हुआ। सेना के अत्याचार से स्थानीयों में रोष व्याप्त हुआ और उन्होंने अपनी बांग्लादेश मुक्ति वाहिनी नाम की सेना बना ली। पाकिस्तान में गृह युद्ध अब छिड़ गया। यहाँ पाकिस्तान ने एक गलती कर दी। अपने घर की इस लड़ाई के बीच पाकिस्तान ने भारत पर भी आक्रमण कर दिया। 3 दिसंबर की शाम का वक्त था। पाकिस्तान ने भारत के आधा दर्जन से ज्यादा एयरपोर्ट्स पर अचानक बमबारी शुरू कर दी। फिर क्या था, भारत सेना ने भी एक साथ दो तरफ से धावा बोला। सबसे पहले कराची के नेवी बेस को उड़ाया और बांग्लादेश में दाखिल हो गए।
युद्ध हुआ और पाकिस्तान को इसका अंदाजा भी नहीं था कि 15 दिसंबर तक मात्र 13 दिन के भीतर भारतीय सैनिक बांग्लादेश की राजधानी ढाका तक आ जाएंगे। हालांकि जब भारतीय सैनिकों की टुकड़ी ढाका के पास पहुंची तो उसमें मात्र 3000 सैनिक थे। इसी वक्त ढाका को घेर कर खड़े पाकिस्तानी सैनिकों की संख्या थी छब्बीस हजार चार सौ। व्यवहारिक तौर पर देखा जाए तो स्थिति थोड़ी चिंताजनक तो थी, लेकिन सेना के सूझबूझ से जीत संभव हो गई। हुआ ये हूं कि दिल्ली से जारी हुई पैराड्रॉप की एक तस्वीर ने सारा गेम ही पलट कर रख दिया। भारत की सेना ढाका की तरफ गांव के रास्ते से बढ़ रही थी। 7 दिसंबर को बांग्लादेश के दो इलाके जैसोर और सियालहट को पाकिस्तानी सेना से आजाद करा लिया। उस वक्त भारत के सैनिकों की संख्या पाकिस्तान से कम थी। सेना आगे बढ़ी तो पाकिस्तानी सेना ने ढाका की ओर से मोर्चा खोलने की तैयारी शुरू कर दी। इसी बीच एक पुरानी फोटो के गलत प्रयोग ने भारत के लिए मदद की राहें ही खोल दी। दरअसल उस वक्त भारत की मदद के लिए कोलकाता से कुछ जवानों को पैराड्रॉप कराया गया। पैराड्रॉप यानी सेना के जवानों और युद्ध सामग्री के पैराशूट के सहारे लैंड कराना। तो भारत के जवान और हथियार बांग्लादेश से लैंड हो रहे थे। इसी बीच कंफ्यूज करने के लिए डमी पैराशूट भी उतार दिए गए। युद्ध में अमेरिका और यूएन के हस्तक्षेप के बाद मामला अंतर्राष्ट्रीय मीडिया के संज्ञान में आना ही था। दुनिया भर में खबर छप रही थी कि भारत ने ढाका में कब्जा करने के मंसूबे से भारी मात्रा में जवान उतार दिए। सच्चाई ये कि पैराड्रॉप के दौरान की कोई तस्वीर ही है नहीं। वो फोटो जो छपी भारतीय वायुसेना के प्रेस की जिम्मेदारी निभा रहे शख्स ने जारी कर दी थी। कमाल तो ये कि वो फोटो साल भर पहली हुई किसी ट्रेनिंग के दौरान की थी। पाकिस्तान के आलाकमान के मन में इस बात का डर बैठ गया कि भारत ने सेना उतार दी है। इस तस्वीर का जिक्र पाकिस्तान के जनरल नियाजी के युद्ध के बाद भी किया। 16 दिसंबर 1971 सुबह नौ बजकर पंद्रह मिनट जनरल जेकब को दिल्ली से जनरल मानेकशॉ का मैसेज मिला। मैसेज था, आत्मसमर्पण की तैयारी कराने ढाका जाओ। 16 के दोपहर तक मेजर जनरल जेकब सरेंडर के एग्रीमेंट का ड्राफ्ट लेकर ढाका पहुंचे। एयरपोर्ट पर यूएन के प्रतिनिधि मौजूद थे। जेकब उन्हें नजरअंदाज करके आगे बढ़ गए। जेकब जब पाकिस्तानी सेना के लीडर जनरल नियाजी के सामने पहुंचे तब नियाजी कुछ अधिकारियों के साथ सोफे पर बैठे थे और वहां भद्दे चुटकुले पर हंसी मजाक चल रहा था। जनरल जेकब ने घुसते ही माहौल अपने पक्ष में किया। वहां बैठे एक अन्य भारतीय मेजर जनरल नागरा को लगभग निर्देश देते हुए कहा कि वो एक मेज और दो कुर्सियों की व्यवस्था करें, अब सरेंडर का समय आ गया है। जनरल जेकब ने नियाजी के सामने सरेंडर एग्रीमेंट पढ़ दिया।
ये सुनते ही जनरल नियाजी ने कहा, किसने कहा कि मैं सरेंडर कर रहा हूं? आप तो यहां बस सीज फायर की शर्तें और सेना वापसी पर बात करने आए हैं। इसके बाद जनरल जेकब ने नियाजी को किनारे ले जाकर समझाया और कहा, अगर समर्पण नहीं करते तो मैं तुम्हारे परिजनों की सुरक्षा की जिम्मेदारी नहीं ले सकता। हथियार डालने पर ही मैं सुनिश्चित कर पाऊंगा कि उन्हें कोई नुकसान न पहुंचे। मैं तीस मिनट का समय दे रहा हूं, नहीं माने तो मैं ढाका पर बमबारी का आदेश दे दूंगा। आत्मकथा An Odyssey in War and Peace में जनरल जेकब ने लिखा है कि नियाजी को बोलने के बाद वो बाहर आकर सिगार पीने लगे। वो कहते हैं, मैं तनाव में था, जबकि पाकिस्तान की हुमूदुर रहमान कमीशन ने अपनी रिपोर्ट में लिखा कि जनरल जेकब अपना पाइप पीते हुए चहलकदमी कर रहे थे। बाहर तीस मिनट बिताने के बाद जब जनरल जेकब कमरे में आए तो दस्तावेज मेज पर पड़ा था। उन्होंने नियाजी से पूछा कि क्या वे इसे स्वीकार करते हैं। तीन बार लगातार पूछने के बाद जेकब ने कागज हवा में लहराते हुए कहा, इस चुप्पी को मैं मान कर चल रहा हूं कि आपने इसे स्वीकार कर लिया है। इसके बाद नियाजी की आंखों में आंसू थे। जेकब ने फिर नियाजी को किनारे ले जाकर कहा कि आत्मसमर्पण का समारोह रेस कोर्स पर आम जनता के सामने होगा। इस पर वो असहमत होते रहे, फिर तैयार हो गए। इसके बाद वहां लंच करके शाम चार बजे नियाजी के साथ जेकब जनरल अरोड़ा को रिसीव करने ढाका एयरपोर्ट पहुंचे। रेसकोर्स के मैदान में अरोड़ा ने पहले गार्ड ऑफ ऑनर लिया। उसके बाद अरोड़ा और नियाजी मेज पर बैठकर आत्मसमर्पण के दस्तावेजों की पांच प्रतियों पर साइन किए। कमाल तो ये कि नियाजी के पास कलम भी नहीं थी। उन्हें एक भारतीय अफसर ने अपनी कलम दी। नियाजी ने साइन किया। वर्दी पर लगे बिल्ले हटाए और अपनी रिवॉल्वर निकालकर जनरल अरोड़ा को सौंप दी। ये समारोह पंद्रह मिनट में खत्म हो गया। इसी के साथ पाकिस्तान के 93,000 सैनिकों ने अपने हथियार रख दिए। उस वक्त घड़ी में 4:55 बज रहे थे। इसके बाद जनरल अरोड़ा ने सूचना भिजवाई और मानेकशॉ ने देश की तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी को सूचना दे दी। ये उसी विजय दिवस की सूचना थी जो इंदिरा गांधी को एक इंटरव्यू के बीच में मिली थी, जिसका जिक्र हमने स्टोरी के शुरुआत में किया था। पाकिस्तान के हार का बड़ा कारण उसकी देश की अपनी राजनीतिक स्थिति थी। प्रधानमंत्री की राष्ट्रपति से नहीं बनती थी तो राष्ट्रपति की युद्ध में गए जनरल से। राष्ट्रपति याया खान का हाल ये था कि वो रात आठ बजे के बाद शराब के नशे में रहते थे। वो तो इतने बदनाम थे कि सैन्य कमांडरों को निर्देश था कि रात दस बजे के बाद उनके किसी भी मौखिक आदेश का पालन ही ना करें। इसी बीच पाकिस्तान ने लड़ाई तो ठान ली और हालत ये हुई कि जीत के लिए चीन और अमेरिका पर निर्भर होना पड़ा। जब चीन ने भी साथ छोड़ दिया तो राष्ट्रपति याया खान ने प्लान दिया, पूरब की रक्षा पश्चिम करेगा। हुआ क्या? <laughs> थर्टीन दिसंबर को जब हालात हाथ से बाहर हो गए तो राष्ट्रपति याह्या खान ने अमेरिका के तत्कालीन राष्ट्रपति रिचर्ड निक्सन को फोन किया। निक्सन मीटिंग में थे, इसीलिए बात नहीं हो सकी। पाकिस्तान के राष्ट्रपति की युद्ध को लेकर चिंता का अंदाजा इसी बात से लगाइए कि रात दो बजे निक्सन ने जब कॉल बैक किया तो याह्या खान गहरी नींद में सो रहे थे। उन्हें जगाया गया तो भारी नींद में होने की वजह से उन्होंने अपने एडीसी अरशद समी खान को भी लाइन पर रहने को कहा। आपको बता दें दोस्तों कि ऐसी ही कोई कहानी हमें गदर टू में देखने को मिल सकती है। तो आप हमें बताइए कि आप गदर टू के लिए कितने एक्साइटेड हैं। साथ ही अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और फिल्मी दुनिया से जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल Bollygrad स्टूडियोज को।